देखिए, इस वीडियो में हम इंडेक्स टेम्पलेट के बारे में पढ़ेंगे इन Elasticsearch. Index template की परिभाषा लिखी हुई है आपके सामने। लिखा हुआ है an index template in Elasticsearch is a way to define a set of configurations and mappings that will be automatically applied to new indices that match a specific pattern. तो होता क्या है, इंडेक्स टेम्पलेट, इसके नाम से ही पता चल रहा है कि इंडेक्स की टेम्पलेट है ये। होता क्या है, हम एक टेम्पलेट बना देते हैं, एक ब्लूप्रिंट बना देते हैं। उससे होगा क्या, उस टेम्पलेट को हम अप्लाई कर पाएंगे फ्यूचर में आने वाले नए इंडिसेस में। ठीक है, हम टेम्पलेट में सेटिंग्स दे सकते हैं, कॉन्फ़िगरेशन दे सकते हैं, मैपिंग दे सकते हैं। ठीक है ना, कि भाई ये ये फील्ड्स होंगी और इनका ये डेटा स्ट्रक्चर होगा। हम ये लिख सकते हैं इंडेक्स टेम्पलेट में, और फिर जब नए इंडेक्स बनेंगे वो ऑटोमेटिकली इंडेक्स टेम्पलेट में से मैपिंग्स उठा लेंगे। यहाँ पे एक और चीज लिखी हुई है, मैच आ स्पेसिफिक पैटर्न, उसका मतलब अभी बताऊंगा। देखो पहले बाकी कथा पढ़ लेते हैं। Index templates are useful for automating the process of setting up and configuring indices in Elasticsearch. ठीक है, समझ में आता है। Specially when you have a consistent naming convention for your indices और want to apply common settings to multiple indices. देखिए होता क्या है, इंडेक्स टेम्पलेट का मतलब है कि एक टेम्पलेट बना दीजिए और एक पैटर्न दे दीजिए, एक पैटर्न दे दीजिए कि आपके इंडिसेस किस पैटर्न में होंगे, उनके नाम किस तरह के होंगे। ठीक है, एक एग्जांपल लेते हैं। जैसे मान लीजिए आपका एक स्कूल है, ठीक है, तो उसमें इंडिसेस किस तरह के होंगे, students class one, students class two, students class three, ठीक है ना, ट्वेल्थ तक ऐसे आपके इंडेक्स होने वाले हैं। यानी कि क्या देखो यहाँ पे, यहाँ पे एक पैटर्न बन रहा है, यहाँ पे क्या बन रहा है, एक पैटर्न बन रहा है। ठीक है ना, स्टूडेंट्स अंडरस्कोर क्लास अंडरस्कोर करके एक पैटर्न बन रहा है। अच्छा, तो हम क्या कर सकते हैं, एक इंडेक्स टेम्पलेट बना सकते हैं, उसमें कुछ सेटिंग्स लिख देंगे और ये पैटर्न दे देंगे कि भाई इस पैटर्न के कुछ इंडिसेस हैं मेरे। ठीक है, और जैसे ही आपका इंडेक्स टेम्पलेट बन जाएगा तो फ्यूचर में क्रिएट होने वाले इंडिसेस ऑटोमेटिकली वो सेटिंग्स एंड वो मैपिंग्स अपने अंदर अप्लाई कर लेंगे। ठीक है, एग्जाम्पल बताता हूँ। देखो सबसे पहले इसका सिंटैक्स देख लेते हैं इंडेक्स टेम्पलेट का। तो एक एपीआई है इंडेक्स टेम्पलेट, उसमें बस पुट कर देंगे और यहाँ पे हम देते हैं, देखो index template and then template का नाम क्या होगा, मान लेते हैं स्टूडेंट्स नाम है टेम्पलेट का, ठीक है, या फिर बोल देते हैं स्टूडेंट्स टेम्पलेट। ठीक है, ये तो हमारी एपीआई हो गई, index template then index template का नाम। फिर यहाँ पर हम देते हैं पैटर्न, इंडेक्स पैटर्न। ठीक है, अच्छा हमने देखा था यहाँ पर कि भाई कुछ इस तरह का इंडेक्स पैटर्न है, ठीक है, तो यही डाल देते हैं और लास्ट में डाल देते हैं स्टार। ठीक है, यहाँ पर कुछ भी हो सकता है, जैसे वन टू थ्री। ठीक है, दूसरी फील्ड यहाँ पर जाती है टेम्पलेट, और टेम्पलेट में हम देते हैं सेटिंग्स और मतलब कुछ भी मतलब कुछ भी दे दीजिए, सेटिंग्स दे दीजिए, मैपिंग्स दे दीजिए, ठीक है। जो कि एक हम मैपिंग क्रिएट करते हुए देते हैं वो सब यहाँ पर लिख देंगे, ठीक है। मैपिंग्स में देते हैं, जैसे कि मैपिंग में लिखते हैं, प्रॉपर्टीज लिखते हैं। प्रॉपर्टीज में आप मान लेते हैं कि मैं नेम चाहता हूँ और उसका टाइप चाहता है टेक्स्ट, एंड एक आईडी चाहते हैं और उसका टाइप चाहते हैं हम कीवर्ड हो जाए, एंड एक डीओबी चाहते हैं और जिसका टाइप हो जाता है हमारा डेट, ठीक है। और सेटिंग्स मान लेते हैं नंबर ऑफ शार्ड्स दो मान लेते हैं, एंड नंबर ऑफ रेप्लिकाज एक मान लेते हैं, ठीक है। तो ये है इंडेक्स टेम्पलेट क्रिएट करने का syntax. Index template API put की कॉल है, देन मैंने नाम दिया इंडेक्स टेम्पलेट का। अब यहाँ पर इंडेक्स पैटर्न जाता है एंड दूसरी फील्ड जाती है टेम्पलेट। टेम्पलेट के अंदर हम लिख सकते हैं मैपिंग्स, सेटिंग्स, ठीक है। यहाँ पर हम डायनेमिक मैपिंग फॉल्स भी कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं ना, कुछ भी कर सकते हैं। कोअर्शन फॉल्स करना है वो भी कर सकते हैं, ठीक है। चलाते हैं इसको, एक्नॉलेज ट्रू आ गया, यानी कि हमारा इंडेक्स टेम्पलेट बन गया है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। इसको एक काम करते हैं, मिनिमाइज कर देते हैं। अब देखिएगा, मैं एक नया इंडेक्स बनाने जा रहा हूं जिसका नाम होगा स्टूडेंट्स क्लास वन, ठीक है। और इसके अंदर मैं एक डॉक्यूमेंट रखने जा रहा हूं जिसकी आईडी एक होगी, ठीक है। नाम क्या है इसका, मान लेते हैं राम है, और इसकी आईडी क्या है, ID A one two P and DOB थी, ठीक है। डीओबी, डीओबी में मान लेता हूं मैं, मैं लिखता हूं ऐसे लिख देते हैं zero one zero one and दो हज़ार, ठीक है। बताइए क्या होगा, मैं आपको बता देता हूं, देखो क्या होने वाला है। हमने यहाँ पर पैटर्न दिया था स्टूडेंट्स अंडरस्कोर क्लास अंडरस्कोर, ठीक है। और जो हम इंडेक्स क्रिएट करने वाले हैं वो पैटर्न मैच कर रहा है इस टेम्पलेट का, तो ऑटोमेटिकली ये मैपिंग्स, ये सेटिंग्स अप्लाई हो जाएंगी students underscore class underscore one index में भी, ठीक है ना, है ना बड़ी चीज। अब जैसे ही मैं इसको एंटर करता हूं तो एरर आएगी। एरर आई क्यों एरर आई देखो, क्योंकि नेम टेक्स्ट है, ठीक है, आईडी कीवर्ड है, लेकिन ये क्या है, ये डेट है, और डेट का सिंटैक्स जो है वो गलत है, डेट का जो फॉर्मेट है वो गलत है, ठीक है। डेट का फॉर्मेट होता है ऐसे, year then month then day, ठीक है। अब चलाएंगे तो हो गया, समझ रहे हैं ना। यानी कि हमने मैपिंग्स यहाँ डिफाइन करी थी, ऑटोमेटिकली यहाँ पर आ गई है, क्योंकि इंडेक्स का नाम जो है वो पैटर्न से मैच कर रहा है, ठीक है। ये होता है इंडेक्स टेम्पलेट। हम इंडेक्स टेम्पलेट को डिलीट भी कर सकते हैं सेम एपीआई से, इंडेक्स टेम्पलेट देन टेम्पलेट का नाम, है ना। गेट भी कर सकते हैं, पहले गेट कर लेते हैं, गेट इंडेक्स टेम्पलेट, ठीक है, गेट भी हो गई। उसी तरह से डिलीट भी कर सकते हैं इसको, same API delete index template then template का नाम, डिलीट भी हो गया, ठीक है। तो हमने क्रिएट करना सीख लिया है इंडेक्स टेम्पलेट को, ठीक है, गेट करना सीख लिया है, उसको डिलीट करना सीख लिया है। अब आपका सवाल होगा क्या मैं इंडेक्स टेम्पलेट को अपडेट कर सकता हूँ? हाँ कर सकते हैं। अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ टेक्स्ट लिख देता हूँ अब तो अपडेट हो जाएगा, लेकिन ऑब्वियसली ये नए इंडेक्स पर लागू होगा, जो पुराने इंडेक्स हैं वो एज इट इज रहेंगे, वहां पर डेट ही रहेगा डीओबी का टाइप।
समझ रहे हैं बात को, ठीक है ना। तो वही लिखा है मैंने यहाँ पर, when a new index is created that match the pattern defined in an index template, Elasticsearch applies the template settings, mappings and other configurations to the new index, ensuring consistency across all your data. तो आपके सारा डेटा जो होगा ना वो एक तरह का होगा, ठीक है, कंसिस्टेंसी रहेगी, है ना, कि भाई आप स्कूल में और स्कूल के सारे जो क्लासेस हैं उनके डिफरेंट डिफरेंट इंडिसेस हैं हमारे, और उनमें जो डेटा है वो सेम टाइप का है, सेम कॉन्फ़िगरेशंस है, सेम मैपिंग्स है, कंसिस्टेंसी है, ठीक है ना। इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे इलास्टिक कॉमन स्कीमा ECS, जिसका लिंक आपको इस कार्ड पर मिल जाएगा।